पूरी टीम ने ग्रामिन लोगों का निसुलक इलाज किया तथा दवा का भित्रन किया चर्मडोग, बालोग, कुष्टोग, गुप्तोग, नाखुन, सफेद दाग, समेथ अनरोग से सम्बंधित इलाज किले डॉक्तर सिवांगी सी एवन उनकी पूरी टीम ने एक दिवसी कैम्प लगातार सेख्रों लोगों का इलाज किया वहीं पूर्पासर सिम मेहता वसमास सेविका सुमन सौरम ने डॉक्तर के पूरी टीम को अंगवस्त परदान कर उनका सम्मान दी किया वही सिम मेता वसुमन सौरब ने कहा कि समय समय पनी सुल्क स्वास क्यांप लगाने से गरीब असहाय नीरोग रहेगे और समास स्वास रहेगा तो एक विक्सित राज का निर्मान हो सकेगा क्लीनिक है डॉक्टर सिवांगी सिंका ये डर्मेटोलोजिस्ट है और इनके क्लीनिक के द्वारा इनके पूरी टीम के द्वारा गोरेया स्थान बेगमपूर में लोगों के चर में रोग का इलाज किया जा रहा है यह निसुल्क जांच सिविल लगाया गया है जो श्री उदय मेता श्री ओम मेता श्री ललुजी और उनकी पूरी टीम और और इनका जो यहां पर फेमस नाम है स्थान ये रूप से वह गपर है गपर जिंग पोस्त है आतनी रंजन कुमार उनके द्वारा और उनकी पूरी यह लगाया गया है यह ग्रामीन छेत्र है और ग्रामीन छेत्र में जो त्वचा संबंदी रोग होते लोग उन्हें जादा अंदेखा कर देते हैं लेकिन अगर बढ़ जाता है तो समस्या काफी जादा हो जाती है क्योंकि सर्थियों का मौसम भी है और इसके से जुड़ी बैमारिया काफी अभी बढ़ जाती है तो उसी के देख़ाल के लिए यहां पर यहां सीविड लगाया गया है इसमें कुछ रोग की विजाज हो रही है उन्हें उपयोगी दवाई दी जा रही है और यह जो वेवस्ता है वो सारी निशुल्क है कि इस तरह का शुल्क यहां महता गबर लल्लू जी और यह छोटू पिंकु जी सीताराम जी और सारे टीम के द्वारा यह निशुल्क आज सीविल लगाए गई है आप लोग भी जो अभी जो सुमर सौरब जी ने कहा कि बास्तम में ठंड में जो है चर्म लोग जो इसकिन का डिजीज होता है वो बढ़ और निशुल्क एगर सीविल लगता है तो जो गरीब लोगों को किसान लोगों को बहुत फैदा पहुँचा और निशुल्क दवा भी दी जाए देखने के साथ साहत एक सीनियर एक डॉक्ट ने के साहत साथ êtes दवा explicit दी दी जा रही है इसकी लिए हम तहए दिल से मैं अपन और लोगों को इससे जो है जो फायदा पहुचना चाहिए वो पहुचे क्योंकि यह पुरी तरीके से ग्रामी नवकिसान का एरिया है बेगंबूआ चर्म रोग, बाल का समस्या, बहुत पुरानी खुजली या छाई या चहरे पे दाने इन सब का इलाज हो रहा है और आज जादा तर दिनाएं या की लोकल लैंग्विज में जो बोलते हैं फंगल इंफेक्शन या सूखी नोचनी का ही मरीज जादा है